Hello and welcome to Anabia Classes. मेरा नाम हुमा है और आज हम पढ़ेंगे contractions. देखिए contractions क्या होते हैं, these are short forms. हमने सब्जेक्ट प्रोनाउन पढ़ लिया है, हमने वर्ब टू बी भी पढ़ लिया है और इसके contractions यानी शॉर्ट फॉर्म्स। देखिए सब्जेक्ट प्रोनाउंस जो है हम अब पढ़ चुके हैं I, we, you, he, she, it, they. और अगर आप ये नहीं पढ़ा है तो इसका इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, ये वीडियो ज़रूर देखिएगा, ठीक है। I, we, you, he, she, it, they. Verb to be, verb to be क्या होती है? Is R M. अगर हम प्रेजेंट टेंस में जाएं, सिर्फ प्रेजेंट टेंस, प्रेजेंट मीन्स जो अभी हो रहा है, यानी अगर हम सिर्फ प्रेजेंट टेंस में जाएं तो ये वर्ब टू बी का मतलब होता है is R M. और आपको पता है कि is R M कैसे लगाते हैं। इज हम किस में लगाते हैं? सबसे पहले आई के साथ देख लेते हैं हम क्या लगाते हैं। आई के साथ एम लगाते हैं हमेशा। I am, हम प्रेजेंट में बात कर रहे हैं, I am. और we are, हम। Is R M का मतलब होता क्या है? Is R M का मतलब होता है है या हैं, याद रखिएगा, है या हैं। है मतलब एक और है मतलब बहुत सारे। और आई के साथ के लिए क्या होता है? हूँ, क्योंकि आई के साथ इसको आप यूज करते हैं हूँ, मैं हूँ, ठीक है। I am, we are, मैं हूँ, हम हैं। You are, तुम हो या तुम हो, बहुत सारे, ठीक है। He is, वह है। She is, वह है। It is, वह है, और यह है, और they are, वे हैं। तो ये हमारी हो गई वर्ब टू बी जैसे हम नॉर्मली लिखते हैं। अब इन्हीं का contractions बनता है। Contractions होता है शॉर्ट फॉर्म। अगर हमें कोई सेंटेंस को कोई जल्दी बोलना होता है, हम अपना हिंदी कितना फास्ट बोलते हैं, हम ऐसे तो नहीं कहते हैं, हम कहते हैं वह जा रहे हैं, जा रहे बोलते हैं ना, ऐसे नहीं कहते वह जा रहा है, ऐसे तो नहीं बोलते हैं। तो इसी तरह english में होता है, हम contractions यूज करेंगे स्पीकिंग के लिए। I am, ये है I am और ये है I am. I am, two syllable, I and M, two, and this one is one syllable, I am, I am. We are, two syllable, we are, we are. You are, your. He is, he's. She is, she's.
It is its, they are their. तो हमने इनको अलग-अलग बोला और इनको मिला के बोला। अब देखिए सबसे बड़ा कंफ्यूजन तो हर स्टूडेंट के दिमाग में आज की डेट में है, क्योंकि contractions पढ़े नहीं होते हैं और ये थोड़ा एडवांस english होती है। तो क्या होता है, स्टूडेंट समझ नहीं पाता है कि एपोस्ट्रोफी एस है कि एस है, क्या है। क्या होता है कि आपने हमेशा एपोस्ट्रोफी एस पढ़ा है, इसको ऊपर अगर हम कॉमा लगा देते हैं इसका मतलब होता है किसी का, जैसे दिस इज राम्स बैग, यह राम का बैग है, ऐसे ही पढ़ा है। अब अगर ये हमारे साथ यहाँ कॉन्ट्रैक्शन में आ जाता है ना तो हम घबरा जाते हैं। हम सिंपल सिंपल इट्स तो जानते हैं, ठीक है, I am भी बहुत यूज करते हैं, लेकिन और सब चीज़ों में कंफ्यूज हो जाते हैं ये लिखा क्या है। जबकि एपोस्ट्रोफी एस का मतलब, एपोस्ट्रोफी जो है ये जो ऊपर कॉमा लगाते हैं ये contractions के लिए होता है। Contractions हम और कैसे यूज कर सकते हैं? Contractions हम नेम के साथ भी यूज कर सकते हैं, जैसे डेविड्स हियर, यानी डेविड इज हियर, ठीक है। इसका मतलब क्या है, डेविड यहाँ है, David's here. Mona, Mona's here means Mona is here. इसका मतलब क्या हुआ, अलग-अलग करेंगे तो Mona is here, Sam is here, Sam's here, John's here, John is here, ठीक है। तो याद रखिएगा हम इन्हें नेम के साथ भी यूज कर सकते हैं, लेकिन एक इसमें एक्सेप्शन है, कुछ नेम के लास्ट में S, C H, S H, X और जेड, जिनके लास्ट में ये लेटर्स आएँगे। दोबारा सुनिए, जिन सेंटेंसेस के, जिन वर्ड्स के, जो हम नाम की बात कर रहे हैं, जिन नाम के लास्ट में S, C H, S H, X और जेड आए, याद रखिएगा उनके साथ ये contractions नहीं चलते हैं। For example Jim's here, how to say, it's wrong. Instead of this हम क्या कहेंगे, जिम इज हियर। ओके, फिर आप खुद ही बोल के देखिए, बोल के देखिए <laughs> कैसा लगता है। Chris here, how to say Chris here, नहीं ना पॉसिबल है, इसीलिए क्रिश इज हियर। फिर मैक्स हियर, तो ये भी रॉन्ग है, हम यूज करेंगे मैक्स इज हियर। और फिर इसको बोलिए रिच हियर, तो रिच इज हियर। तो ये अगर लास्ट में आ रहा है किसी भी नाम के लास्ट में S, C H, S H, X और जेड, तो हम इसके साथ contractions नहीं कर सकते हैं, ठीक है। ज़बरदस्ती contractions करने की कोशिश मत कीजिएगा, गड़बड़ा जाएँगे, ठीक है।
ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, आप इसे नोट डाउन कर लीजिए क्योंकि बोलने से पहले नहीं सोचते हैं कि हम क्या बोल रहे हैं। बस एक चीज़ पता है, अगर आपने वीडियो भी अधूरा देखा ना तो आपको सिर्फ इतना ही पता चलेगा और ये रह जाएगा, फिर आप यही वाली गलती दोबारा करने वाले हैं, है ना? ठीक है ना? चलिए और कुछ एग्जाम्पल्स लेते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ थी, नोट ज़रूर कीजिएगा। अब कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। Adam is in office today. Adam is in office today. अब इसे contractions में हम कैसे चेंज करेंगे, ट्राई कीजिए। सिर्फ इसका contractions होगा और कैसे करेंगे? Adam's, Adam's in office today. Adam's in office today. Now Ravi is over there. आपको ट्राई कीजिए। Ravi is over there, Ravi is over there. Hmm Ravi is over there. Meera is cooking the food, she is here. हम कैसे बोलेंगे? Meera is cooking the food, she is here. तो हमने क्या किया? कॉन्ट्रैक्शन किया और थोड़ा फास्ट बोला। Meera's cooking the food, she is here. Meera's cooking the food, she is here. She's, sorry, she's, she is here. Okay. We are in the town tomorrow. We are in the town tomorrow. We are. Hello, John. How to write this? We are, we are. Uh, hello, John. My name is Reena. My name's Reena. तो आप ऐसे भी कह सकते हैं my name's Reena, my name is Reena. तो my name is Reena is long form, full form, but my name's Reena is short form, short contraction. तो मुझे लगता है कि आज आपने बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ सीखी होगी जो आपने इससे पहले तो नहीं सीखी होगी, क्योंकि सबको मेरे पास स्टूडेंट्स हैं बहुत, मैं पढ़ाती हूँ उनको, तो वो बहुत स्टूडेंट्स को इतना कंफ्यूजन रहता है कि क्यों लगा है ऊपर और इसका क्या मतलब है सेकंड वर्ड का, इतना कंफ्यूजन रहता है। अभी कॉन्ट्रैक्शन सिर्फ मैंने प्रेजेंट टेंस में पढ़ाए हैं, कॉन्ट्रैक्शन मैं आगे भी आपको पढ़ाऊंगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो आप लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thank you.